Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो दोस्तों सबसे पहले बताओ यार, कैसे हो आप सभी लोग? और आपका फेवरेट सब्जेक्ट आज लेकर आ गया हूं जो कि है केमिस्ट्री। आप लोग कंटिन्यूसली डिमांड कर रहे थे कि सर केमिस्ट्री के वीडियोस नहीं आ रहे, तो बिल्कुल चिंता मत करना, मैंने आपसे प्रॉमिस किया कि मैं खुद आपको केमिस्ट्री पढ़ाऊंगा। तो ऑलमोस्ट मैंने स्टार्टिंग के चैप्टर्स पढ़ाए हैं, पिछले साल के भी वीडियोस बहुत सारे प्रेजेंट है, आप देखोगे केमिस्ट्री के इलेवेंथ स्टैंडर्ड के, सर्च कर लेना, आपको मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पे आज एक बेहतरीन चैप्टर जो कोई मुझे कमेंट आ रहा था कि सर ये चैप्टर की शुरुआत करो, क्योंकि बहुत सारे लोग को ये चैप्टर आने वाला है आपके एग्जाम में और बहुत सारे लोग को आ चुका भी है, ठीक है। तो ये चैप्टर्स को हम लोग थोड़ा फास्ट कंप्लीट करेंगे, क्योंकि जिसको आ गया उसके लिए रिवीजन हो जाएगा, जिसको नहीं आया है और आने वाला है तो उनके लिए प्रैक्टिस हो जाएगा, ठीक है। तो चैप्टर का नाम है chapter number 14, some basic principles of organic chemistry. ये चैप्टर के अंदर सिर्फ और सिर्फ हम बात कर रहे होंगे organic chemistry की, ठीक है। तो आज हमारा पहला लेक्चर है, ऐसे लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस आपको कंटिन्यूस मिल रहे होंगे, तो टेंशन बिल्कुल मत लेना। तो इलेवेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूं, जो कि मुझे बच्चों ने कमेंट किया कि मैंने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए स्ट्रैटेजी वीडियो बनाया, बच्चे ने अच्छा रिस्पॉन्स दिया। टेंथ स्टैंडर्ड के लिए भी स्ट्रैटेजी वीडियो बनाया उनके बोर्ड एग्जाम्स के लिए, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे थे जो कमेंट करते कि सर हमें इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए भी स्ट्रैटेजी वीडियो चाहिए। तो मैं आप, आप लोग से इस वीडियो के माध्यम से पूछना चाहता हूं कि प्लीज मुझे बताइए इलेवेंथ स्टैंडर्ड साइंस स्ट्रीम्स के बच्चे कि आप लोग को इलेवेंथ स्टैंडर्ड का आपके फाइनल एग्जाम के लिए स्ट्रैटेजी वीडियो चाहिए कि नहीं। तो फटाफट से अगर आपको इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए स्ट्रैटेजी वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताएं। इस वीडियो के अंदर ज्यादा कमेंट अगर आया होगा तो मैं जल्दी जल्दी इलेवेंथ स्टैंडर्ड का एक स्ट्रैटेजी वीडियो मैं आप लोग के लिए बना दूंगा, तो बिल्कुल चिंता मत करना। साथ ही में मुझसे आप Instagram पे जुड़ जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं टॉपिक की। तो सबसे हम लोग बात करें क्या पढ़ना है। देखो basic concept of organic chemistry, इसको पढ़ने से पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि ये जो organic chemistry जो वर्ड है इसका मतलब होता क्या है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं है कि यार हमारा जो केमिस्ट्री है ये बहुत सारे टाइप्स होते हैं। फिजिकल केमिस्ट्री होता है, organic chemistry होता है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री होता है, एनालिटिकल केमिस्ट्री होता है, ऐसे कई सारे और टाइप्स के केमिस्ट्री होते हैं। मतलब एक केमिस्ट्री जो है ना, इसके अंदर बहुत सारे क्लासिफिकेशंस है, जो कि आप आगे आगे जब जाओगे, इलेवेंथ से ट्वेल्थ में जाओगे, ट्वेल्थ से आप ग्रेजुएशन करोगे, बीएससी इन केमिस्ट्री करोगे, फिर आप उसके आगे एमएससी इन केमिस्ट्री करोगे, पीएचडी इन केमिस्ट्री करोगे, तो ये जो सब्जेक्ट्स है ना, जो अंदर ही अंदर क्लासिफिकेशन है वो और डीप होता जाएगा और आप लोग को और ज्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग होती रहेगी केमिस्ट्री की। लेकिन जिनको केमिकल में मजा आता है, केमिस्ट्री पढ़ने में मजा आता है, एलिमेंट्स के बारे में, ऑर्गेनिक चीजों के बारे में, तो यार ये सब चीज आपके लिए बहुत मजेदार होने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे organic chemistry होता क्या है। देखो organic chemistry की अगर मैं बात करूं, organic chemistry क्या है? It is the study of structural properties. Structure, कोई भी कंपाउंड का स्ट्रक्चर, उसके प्रॉपर्टीज, उसके अंदर क्या क्या चीजें प्रेजेंट है, यानी उसका कंपोजिशन किस किस चीज से बना हुआ है। जैसे हम लोग सोडियम क्लोराइड की बात करते हैं, नमक, आप जो अपने घर में जो डेली सब्जी में नमक डालते हो, ठीक है, नमक खाते हो ना, नमक, तो नमक is nothing but what, common salt. Common salt is nothing but the sodium chloride, and sodium chloride के अंदर आप देखोगे तो सोडियम एंड क्लोरीन के आयंस प्रेजेंट है, करेक्ट, तब जाके वो कंपाउंड बन रहा है, ठीक है। तो उसी प्रकार ये जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होंगे organic chemistry के अंदर, इनके अंदर क्या क्या कंपोजिशंस है, उसके रिएक्शंस कैसे हो रहे हैं, उसका प्रिपरेशंस कैसे हो रहा है, और ये सभी चीज किसका, ये सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड लिखा है कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड्स।
मतलब इससे एक चीज क्या पता चला दोस्तों, समझ में आ रहा है कि नहीं? इससे एक चीज आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया कि organic chemistry का मतलब होता है कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड। जी हाँ, सिंपल सी बात, कोई आपको पूछेगा कि what do you mean by organic chemistry, तो organic chemistry is nothing but the type of chemistry that deals with the carbon containing compound, बस इतना, दैट्स इट। कार्बन से बने हुए कंपाउंड्स जो भी होंगे वो ऑर्गेनिक कंपाउंड कहलाएंगे और उसके अंदर वो पूरे केमिस्ट्री को हम लोग क्या बोलेंगे, organic chemistry बोलेंगे। सिंपल है कि नहीं दोस्तों, समझ में आ रहा है? तो बेसिक तौर पे हम लोग ने डेफिनेशन क्या बोला organic chemistry का, कि अगर हम लोग कोई भी कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड का स्ट्रक्चर पढ़े, प्रॉपर्टीज पढ़े, उसके कंपोजिशन पढ़े या फिर उसके रिएक्शंस पढ़े, प्रिपरेशंस पढ़े कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड्स के, तो उस चीज को हम लोग बोलेंगे organic chemistry. समझ में आ गया? अब ये जो कार्बन कंबाइन जो होता है, कार्बन कंटेनिंग जो कंपाउंड्स होते हैं, वो कार्बन जो होता है वो किसके साथ किसके साथ कंबाइन हो सकता है? तो कार्बन कंबाइन हो सकता है ऑक्सीजन के साथ, कार्बन और ऑक्सीजन मिल जाएंगे तो वो भी बन जाएगा ऑर्गेनिक कंपाउंड। हाइड्रोजन के साथ कार्बन कंबाइन हो सकता है, नाइट्रोजन के साथ कार्बन कंबाइन हो सकता है, हेलोजन्स जो होते हैं ना, जो आपके हेलोजन्स मतलब क्या होता है, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, एस्टाटाइन, ये सभी क्या होते हैं, ये आपके हेलोजन ग्रुप्स होते हैं, तो वो हेलोजन्स के साथ कंबाइन हो सकता है। तो वो कंबाइन जब हो रहा है तो कार्बन तो फिक्स है ना, मतलब उस कंपाउंड के अंदर कार्बन तो है, तो कार्बन के साथ ऑक्सीजन चला जाए, कार्बन के साथ नाइट्रोजन चला जाए, ये कार्बन के साथ चाहे हेलोजन्स चले जाए, ये कार्बन के साथ चाहे हाइड्रोजन चला जाए, कोई भी चीज जा रहा है लेकिन कार्बन तो है, तो वो क्या बना रहा है, कार्बन के कंपाउंड्स बना पा रहे हैं, और वही चीज को हम लोग बोलेंगे कार्बन कंपाउंड्स या फिर कार्बन सॉरी क्या बोलेंगे, organic chemistry. अब एक चीज और, structural representation of organic molecules, ये क्या टॉपिक है? देखो कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड या फिर ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स आप ले लो, उसका एक स्ट्रक्चर जरूर होगा। अब वो स्ट्रक्चर क्या कहेगा, स्ट्रक्चर होता है ना, जैसे आप सोडियम क्लोराइड लिखते हो तो NaCl लिखते हो, किस प्रकार लिखते हो, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे यहां पे देखो कि सोडियम क्लोराइड आपको लिखना है तो आप कैसे लिखोगे, NaCl, this is the sodium chloride, this is the sodium chloride. तो उसी प्रकार ये जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, इनका भी एक खुद का क्या होता है दोस्तों, स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। अब ये जो स्ट्रक्चर है वो कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, लेट्स सपोज कि ये जो स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन है ये क्या दर्शाता है, it shows all the constituents atoms, उसके सिंबल्स और उसके बॉन्ड्स, यानी कि जो कार्बन कंपाउंड है या फिर जो कार्बन मॉलिक्यूल्स है इसके अंदर कौन कौन से एटम्स प्रेजेंट है वो पूरा दिखाएगा, ठीक है, कैसे सिंबल्स प्रेजेंट है वो पूरा दिखाएगा, उसके अंदर कैसे बॉन्ड्स प्रेजेंट है वो भी पूरा उसके अंदर दिखाएगा। एंड एग्जाम्पल अगर हम पढ़े, जैसे मीथेन एक क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, मीथेन इज ऑर्गेनिक कंपाउंड, जिसका स्ट्रक्चर अगर आपको पता होगा तो वो होता है दोस्तों CH4, मतलब इसका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो होता है वो CH4 होता है। लेकिन इसकी स्ट्रक्चर को अगर मैं लिखूं तो मैं ऐसा लिखूंगा C H H, यहां पे भी H, और यहां पे भी H। तो ये जो स्ट्रक्चर मैंने ड्रॉ किया, ये देख पा रहे हो आप लोग, दिस पार्ट, ये जो आपको दिख रहा है ये बॉक्स के अंदर, ये जो स्ट्रक्चर है ये मीथेन है, लेकिन ये है स्ट्रक्चरल फॉर्मूला ऑफ मीथेन, जो कि है स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन। जो हमने टॉपिक पढ़ा, क्या पढ़ा कि structural representation of organic molecule. तो कोई भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल का जो स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन होता है वो क्या बताता है हमें, उसके अंदर एटम्स कितने हैं, कौन से हैं वो बताता है, सिंबल्स बताता है और बॉन्ड बताता है। तो यहां पे आप देखो ये कार्बन है, सिंबल बता रहा है ना, कार्बन है, हाइड्रोजन है, बता रहा है। इसके अंदर ये डैश मतलब क्या होता है, बॉन्ड होता है ना, कोवैलेंट बॉन्ड होता ही है, तो कोवैलेंट बॉन्ड है वो बता रहा है। तो ये एक्चुअल में क्या है, उसका एक स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन है, जिसको हम लोग स्ट्रक्चरल फॉर्मूला भी बोलते हैं, कोई भी पर्टिकुलर कार्बन कंपाउंड का, करेक्ट है, या फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड का। अब इथेन का भी ले लो, इथेन का जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है वो होता है सी टू एच सिक्स। क्या होता है, सी टू एच सिक्स। तो इसको मैं कैसे ड्रॉ करूंगा, दिस इज कार्बन, कार्बन के साथ कार्बन बॉन्ड करेगा क्योंकि कार्बन दो है, सी टू है, तो कार्बन के साथ कार्बन बॉन्ड करता है। अब एच सिक्स है तो कार्बन के पास H यहां, एक H यहां, एक H यहां, ये कार्बन के पास एक H यहां, एक H इधर, एक H इधर, तो हो गया दो कार्बन और टोटल छह हाइड्रोजन। और इसी को हम लोग बोलेंगे स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन या फिर स्ट्रक्चरल फॉर्मूला ऑफ इथेन। ये क्या है, इथेन का है। तो ये भी क्या दिखा रहा है, देखो पूरा बॉन्ड्स बता रहा है, सिंबल्स बता रहा है, कौन से एलिमेंट्स प्रेजेंट है, कौन से एटम्स प्रेजेंट है, ये सभी चीज यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन। समझ में आ गया कि क्या होता है स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला क्या होता है, कैसे लिखते हैं, ये सब चीज आप ऑलरेडी टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़े होंगे। टेंथ स्टैंडर्ड का जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का एक चैप्टर था, आपको याद होगा, नाइन्थ चैप्टर कार्बन कंपाउंड करके चैप्टर था, तो आपने पढ़ा होगा, मैंने ही पढ़ा है, बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाया था दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये सब चीज पता होगी। नेक्स्ट टॉपिक में अगर हम जाएंगे तो वो है दोस्तों कंडेंस्ड फॉर्मूला। अब देखो कंडेंस फॉर्मूला क्या होता है। अब बेसिक तौर पे बेसिक तौर पे क्या होता है कि कंडेंस फॉर्मूला का मतलब होता है जो हमारा स्ट्रक्चरल फॉर्मूला जो सब चीज दिखा दे रहा था। अगर आप देखोगे कि ये जो स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है ना, चाहे ये है चाहे ये, सब कुछ दिखा दे रहा है। ये इसके अंदर कौन से एटम्स है वो भी दिखा दे रहा है, कौन से कोवेलेंट बॉन्ड है, कितने सारे कोवेलेंट बॉन्ड है, वो सभी चीज ये रिप्रेजेंट कर दे रहा है। लेकिन जब कंडेंस फॉर्मूला हम लोग बोलते हैं तो कंडेंस फॉर्मूला का मतलब होता है the hiding of some or all covalent bond, यानी जितने भी कोवेलेंट बॉन्ड है या फिर कुछ कोवेलेंट बॉन्ड उसमें से अगर छिपा देंगे हम लोग तो वो जो एक फॉर्मूला बनेगा उसी को हम लोग बोलेंगे कंडेंस फॉर्मूला। देखो हम लोग बोलते हैं ना कंडेंसेशन प्रोसेस होता है कि हम लोग बायोलॉजी में भी पढ़ते हैं, चाहे आप नॉर्मल तौर पे देखो कंडेंस करना मतलब ठंडा करना, ठंडा करना यानी कॉन्ट्रैक्ट करना, दैट इज कंडेंसेशन, शॉर्ट करना। तो एक तरीके से समझ लो, जैसे हम लोग ने एग्जाम्पल अभी पढ़ा था, कौन सा एग्जाम्पल पढ़ा था दोस्तों, इथेन का। अभी अभी हम लोग ने क्या पढ़ा था दोस्तों, इथेन का एग्जाम्पल पढ़ा था। और इथेन का स्ट्रक्चर हमने ड्रॉ किया था किस प्रकार से, सी सी, यहां पे एच, यहां पे एच, यहां पे एच, यहां पे एच, यहां पे भी एच है और यहां पे भी एच है। दैट इज इसका स्ट्रक्चर क्या है, that is C two H six है इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, ये इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला। लेकिन अगर आपको कोई बोले इसका कंडेंस फॉर्मूला लिखो, इसको आपको कंडेंस्ड फॉर्मूला अगर आपको इसका लिखना है तो कंडेंस फॉर्मूला कैसे लिखोगे आप, तो क्या होता है कि जैसे डेफिनेशन क्या बोलता है कंडेंस फॉर्मूला क्या, कि हमें इसके जो कोवेलेंट बॉन्ड्स है ना इसको छिपाने पड़ेंगे। तो यहां पे कार्बन है, इसके पास टोटल कितने हाइड्रोजन है, एक दो तीन, तीन हाइड्रोजन है, तो मैं लिखूंगा एक कार्बन, और तीन हाइड्रोजन लिख दिया, समझ में आया? एक कार्बन लिखा, तीन हाइड्रोजन लिखा। अब ये कार्बन और ये कार्बन के बीच में तो एनी how मुझे कोवेलेंट बॉन्ड दिखाना ही पड़ेगा क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं है। मतलब इसमें क्या बोल रहा है, हाइडिंग ऑफ सम और ऑल, मतलब या तो कुछ करो या तो सभी करो, तो सभी करना इट इज इम्पॉसिबल यहां पे, तो मुझे एक कोवेलेंट बॉन्ड तो दिखाना ही पड़ेगा। और उसके बाद भी यहां पे देखोगे कार्बन है और यहां पे तीन हाइड्रोजन है, मतलब सी एच थ्री। तो ये जो सी एच थ्री डैश यानी C H three bond C H three जो है ना, इसी को हम लोग बोलते हैं कंडेंस्ड फॉर्मूला फॉर इथेन। समझ में आया? तो पहले ये सी टू एच सिक्स उसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है, स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन है, और ये जो आपने लिखा है ये है आपके लिए कंडेंस फॉर्मूला। एक और एग्जांपल से समझाओ, समझ लो कि आपको बोलना है प्रोपेन, प्रोपेन बनाना है। प्रोपेन का जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है वो होता है दोस्तों सी थ्री एच एट, यही होता है। अब यहां पे इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला अगर मैं ड्रॉ करूं तो सी सी सी, तीन कार्बन है तो कार्बन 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 हो गया, यहां पे हाइड्रोजन आ जाएगा, यहां पे हाइड्रोजन आ जाएगा, यहां पे हाइड्रोजन, इधर हाइड्रोजन, इधर हाइड्रोजन, फिर इधर हाइड्रोजन, यहां पे हाइड्रोजन, यहां पे हाइड्रोजन। कार्बन की वैलेंसी चार होती है ना, इसके लिए यहां पे हम लोग ने मेंटेन कर दिया। तो यहां पे टोटल तीन कार्बन हो गया, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ हाइड्रोजन हो गया। तो ये आपका बन गया स्ट्रक्चरल फॉर्मूला ऑफ प्रोपेन। ये आपने क्या बना लिया, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला ऑफ प्रोपेन बना दिया। लेकिन दोस्तों अगर आपको कोई बोलेगा कि कंडेंस फॉर्मूला भी लिखो इसका, तो जैसे मैंने बोला कंडेंस फॉर्मूला में क्या करना है हम लोग को, ये बहुत सारे जो कोवेलेंट बॉन्ड्स, इतने सारे एक कितने सारे कोवेलेंट बॉन्ड दिख रहे हैं ना, इसको हाइड कर देना। तो कैसे करेंगे, ये कार्बन पकड़ो, कार्बन मेन होता है हमारा, ठीक है ना, क्योंकि ऑर्गेनिक कंपाउंड Organic Chemistry पढ़ रहे हो यार, तो कार्बन ही का खेल है, पूरा कार्बन का ही खेल है, कार्बन का ही पूरा चैप्टर है, पूरा दबदबा बोलते हैं ना, हम ही यहाँ के राजा, कार्बन बोलता है, तो कार्बन का ही खेल है। तो ये कार्बन, इसके पास कितने हाइड्रोजन है, तीन हाइड्रोजन है, तो इसको मैं लिखूंगा सी एच थ्री, ठीक है। फिर कार्बन के बाजू में कार्बन है तो डैश तो मारना ही पड़ेगा, एक कोवेलेंट बॉन्ड लगाना पड़ेगा। फिर ये कार्बन को देखोगे तो इसके पास कितना हाइड्रोजन है, ऊपर एक है नीचे एक है, मतलब C और H2, दो ही हाइड्रोजन है ना। फिर उसके बाद एक और कार्बन है, डैश मार के कार्बन लिखा, इसके पास कितने हाइड्रोजन है, एक दो तीन, तो मैंने लिख दिया यहाँ पे सी एच थ्री। तो ये जो आपने लिखा ना C H three C H two C H three, this is known as the condensed formula और लीनियर फॉर्मूला बोल सकते हो आप लोग। तो इसको बोलते हैं कंडेंस्ड फॉर्मूला ऑफ प्रोपेन। तो ऐसे कोई भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिक कंपाउंड आने दो, हम लोग उसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पता रहेगा तो स्ट्रक्चर फॉर्मूला भी लिख सकते हैं, उसका कंडेंस फॉर्मूला भी लिख सकते हैं। तो एग्जाम में कभी-कभी क्वेश्चंस आ जाते हैं, आपको कुछ मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दिया होता है तो बोला होता है कि draw the structural formula, also write the condense formula, तो आप बिंदास लिख सकते हैं कोई भी चीज का। समझ में आ गया कितना इजी प्रोसेस है। आगे बढ़ जाए, अगले टॉपिक पे चलते हैं। चलो देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या है। अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करूंगा जो कि है दोस्तों बॉन्ड लाइन फॉर्मूला और जिगजैग फॉर्मूला। बॉन्ड लाइन, देखो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन कभी कभार पूछ लेता है एग्जाम में, और आपको एज ए कॉमर्स, सॉरी माफ करना कॉमर्स बोल रहा हूं, as a science student, as a chemistry का स्टूडेंट आपको ये पता होना चाहिए जिगजैग लाइन फॉर्मूला या फिर जो आपका आ, जिसको हम लोग बॉन्ड लाइन फॉर्मूला बोलते हैं। तो एक्चुअल में ये होता क्या है, इसको समझो पहले, सब इसको समझते हैं। तो वो क्या बोल रहा है कि carbon and hydrogen are not written, मतलब ये जो फॉर्मूला है, देखो हर बार हम लोग कोई भी फॉर्मूला लिखते थे, चाहे हम लोग आ, आ, इसको बोलते हैं मॉलिक्यूलर फॉर्मूला लिखे, चाहे वो स्ट्रक्चर वाला लिखे इस प्रकार का जो हमने बनाया था इसके पहले जो भी है एच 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 वाला, समझ में आ रहा है एच एच वाला, ठीक है, चाहे हम लोग कंडेंस फॉर्मूला लिखे।
ठीक है, तीनों के तीनों केस में आप देखो, चाहे आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो, चाहे वो स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है, चाहे वो आपका कंडेंस फॉर्मूला है, तीनों में आपको कार्बन और हाइड्रोजन लिखना ही पड़ रहा है, तब जाके वो फॉर्मूला आप बना पा रहे हो। लेकिन ये बॉन्ड लाइन फॉर्मूला और जिगजैग फॉर्मूला क्या बोलता है कि हमको लिखने की जरूरत ही नहीं है कार्बन और हाइड्रोजन को, no need to write the carbon and hydrogen, C और एच लिखने की जरूरत ही नहीं है। तो कैसे पता चलेगा कि कौन सा है, कैसे पता चलेगा? देखो ध्यान से, समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं कि एक ऐसा जिगजैग लाइन फॉर्मूला है जिसमें हम लोग लिख तो देंगे लेकिन उसमें ना तो कार्बन लिखा होगा ना तो हाइड्रोजन लिखा होगा। तो आपके मन में सवाल ये आ रहा होगा कि ना तो कार्बन लिखा है ना तो हाइड्रोजन लिखा है, तो हम आइडेंटिफाई कैसे करें कि ये जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो क्या है, कैसे पता लगाओगे? तो उसके लिए भी रूल है। तो क्या रूल बनाया गया है कि जो लाइन होता है ना, सॉरी, ये जो लाइन होता है, the line representing carbon carbon bonds are drawn in a zigzag line manner. देखो जिगजैग में लिखा जाता है, मतलब इस प्रकार का जिगजैग होता है। ये लाइन आपको पता है, इसको हम लोग जिगजैग लाइन बोलते हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ऐसे लाइन को हम लोग जिगजैग लाइन बोलते हैं। तो नॉर्मली क्या होता है कि अगर मेरे को बताना है कार्बन का और एक कार्बन का बॉन्ड, एक कार्बन का और एक कार्बन का बॉन्ड बताना है, तो ये एक लाइन रिप्रेजेंट करता है। समझ लो कि ये यहां पे कार्बन है, अब यहां पे एक कार्बन है, ठीक है, यहां पे एक और जोड़ दूंगा तो यहां पे कार्बन आएगा, यहां पे एक और जोड़ दूंगा तो यहां पे कार्बन, यहां पे कार्बन, यहां पे कार्बन। मतलब इन शॉर्ट अगर मैं बोलूं कि ये जो है ना कार्बन कार्बन बॉन्ड जो है वो जिगजैग मैनर में ड्रॉ किया जाता है, और जो इसका टर्मिनल होता है, टर्मिनल मतलब क्या होता है, जो सबसे लास्ट पॉइंट होता है, कौन सा पॉइंट, लास्ट पॉइंट, इसको बोलते हैं टर्मिनल, और ये इसका, इसको बोलेंगे टर्मिनल। मतलब समझ लो सिर्फ ऐसे ही ड्रॉ किया हुआ है, तो ये इसका टर्मिनल है और ये इसका टर्मिनल है। इस प्रकार से अगर ड्रॉ किया है तो ये इसका टर्मिनल है, ये इसका टर्मिनल, मतलब starting point and end point, इसको ही टर्मिनल्स बोलते हैं, starting point and end point को टर्मिनल बोलते हैं। तो समझ लो कि ये स्टार्टिंग पॉइंट और ये स्टार्टिंग पॉइंट है ना, तो इसको टर्मिनल कहते हैं। क्या कहते हैं? टर्मिनल। और ये जो टर्मिनल होता है जिगजैग लाइन का, ये क्या रिप्रेजेंट करता है? मिथाइल ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है। और मिथाइल का मतलब क्या होता है दोस्तों? CH3। तो यहां पे CH3 आएगा, यहां पे भी CH3 आएगा। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं? तो जिगजैग लाइन क्या बोलता है? जिगजैग लाइन का जो फेजेस होते हैं, मतलब जो फेज होते हैं वो कार्बन से रिप्रेजेंट करता है, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन रिप्रेजेंट करता है। लेकिन जो टर्मिनल होते हैं वो मिथाइल ग्रुप रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और वही जिगजैग लाइन हमें बताता है कार्बन कार्बन बॉन्ड। जैसे कि अब ये तो मैंने चलो समझाने के लिए बता दिया, अब यहां पे थोड़ा सा ध्यान दो, आपको पूरा अच्छे से समझ में आएगा। देखो बहुत ही सिंपल है ये चीज। जैसे कि यहां पे प्रोपेन का स्ट्रक्चर दिया है, ये जो दिख रहा है ये प्रोपेन है, ये जो दिखा, ये जो ड्रॉ किया है बॉक्स के अंदर, ये प्रोपेन है। तो आप बोलेंगे क्या सर प्रोपेन तो ऐसा होता है C H three C H two C H three, this is the propane, ये प्रोपेन होता है ना। तो आप बोलेंगे सर ये क्या बना दिया, ये एरो जैसा दिख रहा है, ये क्या है, ये प्रोपेन है ये। यस इट इज प्रोपेन. कैसे है प्रोपेन? देखो जैसे मैंने रूल बताया जिगजैग लाइन का या फिर बॉन्ड लाइन का रूल क्या बोलता है कि हमारा जो जिगजैग लाइन है वो रिप्रेजेंट करता है कार्बन कार्बन बॉन्ड। तो यहां पे एक कार्बन, यहां पे एक कार्बन और यहां पे कार्बन, मतलब ये तीन कार्बन का कंपाउंड होगा, ठीक है।
टर्मिनल क्या बोलता है, सेकंड रूल क्या बोलता है कि टर्मिनल जो होता है वो मिथाइल ग्रुप रिप्रेजेंट करता है, मतलब ये CH3 होगा, ये CH3 होगा। तो मुझे एक बात बताओ, ये CH3 होगा, ये CH3 होगा, तो ऑब्वियसली इधर कुछ नहीं लिखा है तो ये होगा CH2। बैलेंस करने के लिए देखो ना, कभी भी बैलेंस मतलब क्या होता है, कार्बन की बैलेंस ही, यहाँ पे तीन हाइड्रोजन हो गई, यहाँ पे दो हाइड्रोजन, तो यहाँ पे क्या बनाएगा वो, क्या बनाएगा, बॉन्ड बनाएगा ना ऑब्वियसली। CH3 एक एक हाइड्रोजन यहां से लेगा, CH3 एक हाइड्रोजन यहां से लेगा, तो चार चार बना रहे हैं, मतलब ये आपका क्या है, प्रोपेन का स्ट्रक्चर है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो इसी को हम लोग बोलेंगे ना प्रोपेन। अब जैसे इथाइल अल्कोहल है, मुझे एक बात बताओ, इथाइल अल्कोहल कैसे लिखोगे? देखो ये एक हो गया, ये कार्बन, ये कार्बन, ठीक है, ये हो गया एक कार्बन यहां पे, एक कार्बन यहां पे। तो इथाइल अल्कोहल का स्ट्रक्चर क्या होता है, बेसिक फॉर्मूला C2H5OH होता है इथाइल अल्कोहल, यही होता है इथाइल अल्कोहल। दिख रहा है आपको? मैं साइड हट गया हूं, देखो ये आपका जो स्ट्रक्चर देख पा रहे हो आप लोग, इसी को हम लोग बोलते हैं ना इथाइल अल्कोहल। अब इसको मैं जिगजैग लाइन में या फिर बॉन्ड लाइन में लिखना है तो कैसे लिखोगे बॉन्ड लाइन में? तो ये जो मैंने ड्रॉ किया एक जिगजैग लाइन, मतलब एक ही लाइन ड्रॉ किया, तो ये कार्बन हो गया, ये कार्बन हो गया, मतलब दो कार्बन हो गया, ठीक है। यहां पे CH3 होगा, टर्मिनल है ना, यहां पे CH3 होगा, और यहां पे CH3 नहीं होना चाहिए क्योंकि यहां पे एक हाइड्रोजन कम है, C2H5 है, तो यहां पे मैं थोड़ा सा एक लाइन निकालूंगा और यहां पे लिख दूंगा OH, तो ये बन गया आपका। या देखो पूरा कंप्लीट नहीं किया, अगर मैं पूरा कंप्लीट करता इस प्रकार से, समझ में आ रहा है, इस प्रकार से कंप्लीट करता तो ये तो CH3 बन जाता, ये भी CH3 बन जाता, तो हमने इसको कंप्लीट होने ही नहीं दिया, हमने यहां पे इसको काट दिया, तो ये क्या बन गया, एक हाइड्रोजन कम बन गया, और यहां पे मैंने क्या जोड़ दिया, यहां पे मैंने OH जोड़ दिया, तो ये जो बन गया ये बन गया इथाइल अल्कोहल। क्या बन गया, इथाइल अल्कोहल। तो ऐसे कोई भी पर्टिकुलर चीज का आप बता सकते हो और उसका जिगजैग लाइन का फॉर्मूला बता सकते हो, ठीक है, क्लियर है। अगर आपको चाहिए कमेंट करके बताना कि मैं एक सेपरेट वीडियो इसके ऊपर बना सकता हूं क्या, कि आपको पूरा और अच्छे, मतलब समझ में तो आपको आ गया होगा, बेसिक रूल्स एंड रेगुलेशन सब चीज मैंने बता दिया सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू, लेकिन अगर आप डिमांड करोगे मुझसे तो मैं एक स्पेशल वीडियो भी बना दूंगा जिसमें आपको पूरा आधा घंटे का लेक्चर लेके जिगजैग लाइन ही पढ़ाऊंगा खाली, मजा आ जाएगा आप लोग को, ठीक है। क्योंकि देखो केमिस्ट्री मेरा फेवरेट सब्जेक्ट था, लेकिन मैं केमिस्ट्री इसलिए नहीं पढ़ा रहा था क्योंकि मेरे पास लोड बहुत है ऑलरेडी, मैथ्स में ही पढ़ाता हूं। देखो मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा मेरे बारे में, मैं हर सब्जेक्ट पढ़ाता हूं दोस्तों और हर सब्जेक्ट मेरा फेवरेट है। क्यों? क्योंकि मैंने इतना मेहनत किया है उस चीज के लिए, मेरे को केमिस्ट्री अच्छे तरीके से आता है। हाँ, मैं इलेवेंथ को बहुत अच्छे से केमिस्ट्री पढ़ा सकता हूं, लेकिन ट्वेल्थ में थोड़ा सा मेरा कंसेप्ट ऊपर नीचे है। क्यों? क्योंकि ट्वेल्थ को मैंने ज्यादा पढ़ाया नहीं है, ट्वेल्थ को मैंने ऑफलाइन में बहुत कम पढ़ाया है, एक दो बार पढ़ाया होगा, उससे ज्यादा नहीं पढ़ाया, तो बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं है। लेकिन क्योंकि मैंने देखो इंजीनियरिंग की है, तो इंजीनियरिंग किया हुआ बच्चा ना वो फिजिक्स में अच्छा हो सकता है, वो मैथ्स में अच्छा हो सकता है, ठीक है, लेकिन बायो और केमिस्ट्री में अच्छा नहीं हो सकता, लेकिन मैं उसमें भी अच्छा हूं। क्यों? क्योंकि मैंने प्रैक्टिस किया है, लेकिन और ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत है, और ज्यादा एक्सपीरियंस आने की जरूरत है, ताकि और डीप में मैं जाते रहूं और आप लोग को और ज्यादा डिटेल में पढ़ाते रहूं, ठीक है। लेकिन फिर भी जितना हो सके मेहनत कर रहा हूं, और आप समझते होंगे कि एक टीचर नहीं हूं मैं, एक ऑलराउंडर जैसा हूं और आप लोग को हर एक सब्जेक्ट पढ़ा सकता हूं और बेहतरीन तरीके से पढ़ाता हूं, कंसेप्चुअल नॉलेज के साथ पढ़ाता हूं, ठीक है, क्लियर है। तो मुझे ऐसा नहीं है कि मैं फटाफट पढ़ा पढ़ा के खत्म कर दूं, ऐसा नहीं है। मैं आपको पढ़ाता हूं, वक्त लेके पढ़ाता हूं, लेकिन आपको डिटेल में जाके पढ़ाता हूं, कंसेप्चुअल नॉलेज के साथ पढ़ाता हूं, ताकि हर बच्चा काबिल बन सके, अच्छे मार्क्स तो लाए लेकिन उसको साथ में कंसेप्ट भी मिले। इस प्रकार से हम पढ़ाने की कोशिश करते हैं। समझ में आ गया? तो बॉन्ड लाइन समझ में आ गया होगा। चलो आगे बढ़ जाते हैं।
अब देखो एक और बेहतरीन टॉपिक है, इसको ले लेते हैं, फिर हमारा जो आज का लेक्चर जो है उसको हम लोग क्या करते हैं, स्टॉप करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो है क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। अब जो क्लासिफिकेशन है यहां पे अगर मैं बात करूं, क्लासिफिकेशन की अगर मैं बात करूं, इसको थोड़ा समझने की कोशिश करूं। देखो क्लासिफिकेशन में अगर हम देखें तो जनरली दो टाइप की क्लासिफिकेशन। अब देखो ये जो लेक्चर है ना हमारा क्लासिफिकेशन वाला, क्लासिफिकेशन वाला जो लेक्चर है इसको हम लोग ना दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, ये जो क्लासिफिकेशन है इसको यहां पे मैं आपको ऊपर ऊपर से बता देता हूं कि क्लासिफिकेशन क्या होता है, फिर जो अगला लेक्चर आएगा, क्योंकि आज का लेक्चर मैं चाहता नहीं हूं कि बहुत बड़ा बन जाए, नहीं तो बच्चा कंफ्यूज हो जाएगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, ये जो टॉपिक है ना इसको हम लोग लेक्चर नंबर टू में कंटिन्यू करेंगे। क्या बोलते हो, लेक्चर नंबर टू में कंटिन्यू करो, क्योंकि देखो ये मैं आपको अभी बता देता हूं कि क्लासिफिकेशन है क्या, लेकिन इसके अंदर मेरे को एक एक करके ना डिटेल में जाना है। ये ऑर्गेनिक क्या होता है, असाइक्लिक क्या होता है, साइक्लिक क्या होता है, ये सभी चीज मुझे डिटेल में जाना है। तो मैं क्या करता हूं ना, आज के लिए यहां पे लेक्चर को स्टॉप करता हूं, ताकि मैं अगला लेक्चर लेकर आऊं आपके लिए, और अगले लेक्चर में और ज्यादा बेहतरीन तरीके से ये क्लासिफिकेशन पढ़ाऊं, क्योंकि मुझे पढ़ाना था लेकिन मैं देख रहा हूं कि बहुत ज्यादा वीडियो लंबा बन रहा है, बीस मिनट के आसपास हो गया है दोस्तों। तो मैं क्या करता हूं, यहीं पे वीडियो को स्टॉप करता हूं, क्योंकि अगला लेक्चर आऊंगा आपके लिए, ये भी पंद्रह बीस मिनट के अंदर आपको ये पूरा क्लासिफिकेशन बता दूंगा। दो पार्ट में कर लेंगे इसको भी क्लासिफिकेशन को, क्योंकि एक आपका पूरा असाइक्लिक वाला है और जो स्केलेटन पैटर्न वाला है, और दूसरा आपका हेलो ये वाला है फंक्शनल ग्रुप वाला है। तो फंक्शनल ग्रुप वाले को भी और सेपरेट पढ़ाऊंगा, तीसरे लेक्चर में पढ़ा दूंगा। लेकिन मैं आज के यहाँ पे स्टॉप करता हूँ, क्योंकि आप जानते हो कि मैं बहुत बड़ा लेक्चर नहीं बनाता, ताकि हर बच्चा छोटा छोटा वीडियो देखे लेकिन रोज देखे, पढ़ाई रोज करे। Consistency is more important than anything. दुनिया में अगर आप कंसिस्टेंट हो गए किसी भी काम के लिए, रोज केमिस्ट्री पढ़ रहे हो, रोज फिजिक्स पढ़ रहे हो, थोड़ा थोड़ा पढ़ रहे हो, तो देखो फिर कितने आगे जाओगे। Consistency can beat the hard work also, ये करके देखना, ठीक है। तो इसी के साथ आज का लेक्चर यहां पे मैं समाप्त करता हूं। Thank you so much guys for watching this video. ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर करना। और आपसे एक रिक्वेस्ट ये है कि यार देखो वन मिलियन अब आपके हाथ में है, काफी नजदीक आ चुका है, तो अगर आप सपोर्ट दिखाओगे तो हो सकता है बहुत जल्दी हम लोग वन मिलियन अचीव कर ले। और हमने एक बहुत बड़ा सरप्राइज सोचा है वन मिलियन के लिए आप लोग के लिए, तो उसके लिए फटाफट से आप लोग करवा देना। और वो जो सरप्राइज है आपके लिए पढ़ाई के लिए बहुत ज्यादा यूजफुल है, वो इतना यूजफुल है कि आप बहुत खुश हो जाने वाले हो। तो लाइव उसको अनाउंस भी करूंगा, लेकिन उसके लिए फटाफट से वन मिलियन करा दो, ठीक है। फटाफट सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करके रखना ताकि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है गाइस। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.